Hello friends, Technosilentstudy पर आपका स्वागत है। दोस्तों, वीडियो में आज हम देखेंगे कि हम अपने मोबाइल में सी और C++ की programming कैसे करें, यानी कि अपने मोबाइल में turbo c, जो turbo c है उसको कैसे चलाएं। चलो दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले दोस्तों, हमें अपने मोबाइल में प्ले स्टोर में आना है और प्ले स्टोर में जो turbo c जो कीवर्ड है उसे लिखना है। आप जैसे ही यहाँ पे सर्च मेनू पे turbo c लिखेंगे तो आपके सामने जो turbo c की एप्लीकेशन है turbo सी डी रॉइड जो आपके सामने ओपन होगी, उसे दोस्तों आपको ओपन कर लेना है और उसके साथ एक जो कंप्यूटर कीबोर्ड है उसको भी डाउनलोड कर लेना है, क्योंकि उसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, आप वहां से भी डाउनलोड कर सकते हैं। और जैसे यहाँ देखें, जैसे ही डेस्कटॉप पे ओपन होती है turbo c, वैसे ही अपने मोबाइल में turbo c ओपन हो चुका है। और यहाँ पे जो turbo c की जो फाइल है वो दिख रही है, जो file, edit, search, run, compile और मेनू भी दिख रहा है। यहाँ से हमें एक न्यू फाइल को सिलेक्ट कर लेनी है और इसकी साइज को फुल साइज कर देना है। अभी हाफ साइज, हाफ साइज है। और उसके बाद इस फाइल को हम सेव कर देंगे। फाइल में जाएंगे और सेव वाले ऑप्शन पे आएंगे, क्योंकि अभी यह फाइल CPP यानी कि C++ की फाइल है, तो उसे हम एक नया नाम देके डॉट सी वाली फाइल हम सेव कर देंगे। ये दोस्तों जो सी दिखाई दे रही है वो हमारी डायरेक्टरी है, यानी कि ये फाइल है वो सी ड्राइव में सेव होगी। Demo one dot C file को हम नाम देके सेव कर देते हैं। इसको सेव कर देने के बाद हम एक छोटा सा हेलो मैसेज का प्रोग्राम लिख के हम देखेंगे कि आउटपुट आता है या नहीं। तो हमें सबसे पहले यहाँ पे हेडर फाइल लिखनी पड़ेगी। इंक्लूड stdio.h वाली पहले हम और हेडर फाइल को लिखेंगे। यहाँ पे हेडर फाइल लिखने से पहले यहाँ पे उसका सिंबल जो हैश साइन है वो लिखनी बहुत ही इम्पोर्टेंट है दोस्तों। और ये जो कंप्यूटर कीबोर्ड हमने डाउनलोड किया है उसमें आपको आसानी रहेगी टाइप करने के लिए, क्योंकि यह programming, प्रोग्रामर का ही कीबोर्ड है। यहाँ पे stdio.h header file लिखने के बाद जो सेकंड दूसरी हेडर फाइल है include dot con include conio dot h, ये इंक्लूड है, उसमें मैं जानबूझ के दोस्तों गलत लिख रहा हूँ, ताकि हम देखना चाहते हैं कि लास्ट में जब हम प्रोग्राम को रन करेंगे तो एरर आता है या नहीं। इंक्लूड की एरर दोस्तों आएगी, वो एक एरर आएगी जिसको हम लास्ट में सॉल्व कर देंगे। उसके बाद एक फंक्शन बनाते हैं, यानी कि वॉइड मेन नाम का फंक्शन बना देते हैं। फंक्शन को स्टार्ट भी दोस्तों उसको ब्रैकेट से करेंगे और लास्ट में भी एक ब्रैकेट करेंगे। उसके बाद यहाँ पे एक छोटा सा मैसेज देते दे, दे देते हैं। प्रिंट टिप प्रिंट टिप में हम दोस्तों हेलो का मैसेज देते दे देते हैं, क्योंकि सी ओ सी और C/+ में हमने मैसेज देने के लिए दोस्तों जो भी हम कीवर्ड लिखेंगे उसको स्टार्ट में और उसके लास्ट में हम एंड में जो डबल इन्वर्टेड कॉमा है उसका यूज़ करेंगे। उसके बाद जो फ़ंक्शन है उसको क्लोज कर देंगे और जो भी हमने फ़ंक्शन बनाया था उसमें जो क्लियर स्क्रीन यानी कि C L R S C R का जो फ़ंक्शन है उसको लिख देते हैं, यानी कि क्लियर स्क्रीन का फ़ंक्शन को लिख देते हैं C L R S C R function को। फ़ंक्शन के जो ब्रैकेट्स है उसको भी लिख देते हैं। और जो लास्ट में प्रिंट टिप मैसेज दिया है दिया गया है हेलो का, उसके नीचे हम गेट सी एस फ़ंक्शन को भी लिख देते हैं। गेट सी एस फ़ंक्शन, जैसे ही गेट सी एस फ़ंक्शन हम लिख देंगे, एक हेलो का जो हमने एक मैसेज का छोटा सा एक प्रोग्राम बनाया है और उसको हम फिर से एक बार फ़ाइल में जाके सेव कर देंगे। फ़ाइल में जाने के बाद सेव दे देंगे और उसके बाद रन रन करेंगे इस प्रोग्राम को। आप कंट्रोल एफ नाइन से भी रन कर सकते हैं। जैसे ही रन करेंगे दोस्तों एक एरर आएगा, जो हमने इंक्लूड गलत गलत लिखा था, ई की जगह पे हमने आर लिखा था, उसकी एरर आएगी। उसको हम ठीक कर से फिर ठीक करने के बाद फिर से एक बार रन करेंगे। जहाँ पे हमने आर लिखी हुई है वहाँ पे हम ई कर देते हैं। ई कर देने के बाद एक बार फिर से हम सेव करेंगे और सेव करने के बाद एक बार फिर से रन करेंगे। यहाँ पे जो आर लिखा है वहाँ पे हम ई कर देते हैं। उसके बाद हम रन फिर से एक बार प्रोग्राम को रन करेंगे। जैसे ही रन करेंगे दोस्तों यहाँ पे हेलो का मैसेज आपके सामने आ जाएगा। ये देखिए दोस्तों एरर है और ज़ीरो हो गई और हेलो जो हमने मैसेज लिखा था वो आ गया है। दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करो, शेयर करो और कमेंट करो। और अभी तक आपको हमारी आपने हमारे चैनल Technosilentstudy को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ दोस्तों हमारे चैनल Technosilentstudy को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि जब भी न्यू वीडियो अपलोड हो तो उसकी नोटिफिकेशन आपको जल्दी मिल जाए। दोस्तों बहुत जल्द मिलेंगे एक न्यू वीडियो में एक न्यू टॉपिक के साथ। धन्यवाद दोस्तों, thank you दोस्तों।